Rashtriya Janata Dal प्रमुख Lalu Prasad Yadav को देर रात एयर एम्बुलेंस से पटना से दिल्ली लाया गया और दिल्ली के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में देर रात AIIMS में भर्ती कराया गया। दिल्ली पहुंचने के बाद Lalu के छोटे बेटे Tejashwi Yadav ने बताया कि Lalu यादव का शरीर लॉक हो गया है, उनकी बॉडी में मूवमेंट नहीं हो पा रहा है। Tejashwi Yadav ने बताया कि दिल्ली AIIMS में Lalu यादव का पहले भी लंबे वक्त तक इलाज हो चुका है, इसीलिए यहाँ के डॉक्टर्स Lalu प्रसाद की बीमारियों की हिस्ट्री के बारे में जानते हैं। तेजस्वी ने बताया कि राबड़ी आवास में सीढ़ियों से गिरने के बाद Lalu यादव के शरीर में 3 जगह फ्रैक्चर हुआ, जिसके बाद उनकी बॉडी लॉक हो चुकी है। उनकी बॉडी में मूवमेंट नहीं है। Lalu यादव को बहुत सारी दवाएं दी जा रही हैं। उन्होंने बताया कि यहाँ चेकअप के बाद डॉक्टरों की टीम तय करेगी कि आगे कैसे इलाज करना है।
हर कोई नेता ने, चाहे पक्ष के लोग हों, सत्ता दल के हों या विपक्ष के हों, सभी लोगों ने फोन करके हमसे हालचाल जाना। कल प्रधानमंत्री जी का भी फोन आया था और जब से एडमिशन हुआ है अस्पताल में तब से मुख्यमंत्री जी लगातार फॉलोअप भी ले रहे थे। सभी मंत्री से लेकर के राहुल गांधी जी हों या प्रियंका गांधी जी हों, उनसे भी हमारी बात हुई है। उन लोगों ने भी चिंता जताई है और वो सब लोग यही दुआ कर रहे हैं कि जल्द से जल्द Lalu जी स्वस्थ हों।
राजद कार्यकर्ताओं और प्रसाद के समर्थकों को दिए संदेश में राबड़ी देवी ने कहा, चिंता मत कीजिए, उनका इलाज किया जा रहा है और वो स्वस्थ हो जाएंगे। सब उनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं कि वो जल्द स्वस्थ हों। बता दें कि Lalu प्रसाद ने पिछले महीने झारखंड उच्च न्यायालय से गुर्दा प्रतिरोपण के लिए विदेश, खासकर सिंगापुर जाने की इजाजत ली थी। ये पूछे जाने पर कि क्या सिंगापुर जाना संभव होगा, तो तेजस्वी ने कहा कि अगर 2-4 हफ्ते में वो अंतर्राष्ट्रीय यात्रा कर सकते हैं तो हम उन्हें सिंगापुर ले जा सकते हैं। Bureau report, Navodaya Times, New Delhi.